आज हम सुनेंगे डेट का हिबानी 9th August 2021 का शाकार हिंदी मुर्वी आज बाबा सार में बताते हैं ये बाप और दादा की वंडर्फुल कहानी है जब दादा में बाबा प्रविश करते हैं तब तुम ब्रह्मा कुमार कुमारी बश्य की संपत्य की अधिकारी बन जाते हो कितना वंडर्फुल कहानी है इसका हेड्लाइन है फिर बाबा समझाते हैं निश्चित ड्रामा को जानते हुए भी तुम बच्चों को कौन सा लक्ष अविश्य रखना है ड्रामा तो है लक्ष हमें रखना उत्तर है पुरुशार्थ कर गैलब करने का अर्थात बिनाश के पहले बाब की याद में रहकर कर्मातित बनने का लक्ष अवश्य रखना है बहुत इंपर्टेन बाद बाबाबा समझाता है कर्मातित अवस्ता अर्था आईरन एजट से गोल्डेन एजट में गोल्डेन एजट बनना आत्मा भी आईरन एजट है गोल्डेन एजट अर्थ सतियोगी लायक पुरुशाट का यही थुरा सा समय है संगम योग इसलिए बिनाश के पहले अपनी अवस्ता को आचोल अडोल बनाना है कम से कम क्या करना आठ घंटा याद में रहने का पुरुशाट करना अपनी अवस्ता आचोल अडोल रखने के लिए याद का अभाश बराते रहना गफलत बिलकुल नहीं करना या ड्रामा बिलकुल एकॉरेट बना हुआ है इसलिए किसी भी आत्मा पर नाराज नहीं होना निश्चे बुद्धी बनना मैं भी ड्रामा में और बाबा भी ड्रामा में और जो जिसको हम देखते हैं सब भी ड्रामा में एक डर है तो दिल में सदा एक राम को बिसाओ तो सच्ची सभा करने वाले तुम बन जाओंगे और क्या होगा तुम माया जीत बनोगे भी जई भवो के बर्दन तुमें प्रप्त होगा जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है ऐसे बाप और आप साथ कंबाइंड होना चाहिए ऐसा स्थिती हमें बनाना चाहिए अभी हम विस्तार से सुनेंगे मेठे वच्छे बाप और दादा की भी wonderful कहानी है दुनिया में बहुत कहानी हम सुनते हैं ये कहानी है बाप और दादा की तो बाप जब दादा में प्रैमेश करते हैं तब तुम ग्रमा कुमार कुमारी बर्शे के संपत्ति के सर्ग दुनिया क लायक बन जाते हो अधिकरी बन जाते हो प्रश्ण है निश्चित ड्रामा को जानते हुए भी तुम बच्चों को कौन सा लक्ष अविश्यो रखना है उत्तर है पुरुषार्ट कर गैलब करने का अर्थाद बिनाश के पहले बाप की याद में रहोकर करमातित बनने का लक्ष अविश्यो रखना है करमातित अर्थाद आयरोन एजेट से गोल्डन एज बनना पुरुषार्ट का यही थोरा सा समय है इसलिए बिनाश के पहले अपने अवस्ता को अचोल अडल बनाओ अम शान्ति यो दोनों कौन कहते हैं एक था बाबा एक था दादा बाब दादा कौन है एक हे बाबा एक हे दादा कहानी सुनाते हैं न एक राजा था एक रानी थी अब यो फिर है नहीं बाब तो एक बाबा एक दादा तुम कहेंगे 5000 परशो बर्शो पहले भी एक था शे बाबा दूसरा था ब्रह्मा दा बाबा तो अब शीप की बच्चे तो सब हैं हम सब आत्मे तो एक बाब की संतान है वो तो है ही ब्रह्मा के बच्चे ब्रह्मन भी है प्राजा पिता ब्रह्मा के शंतन ब्रह्मा कुमार कुमारिया थे हम अभी हमें ये कहानी का पता लगते हैं और हमें खुशी बरपूर हो जाता है तो उन्हों को कौन पर आते हैं शीप पोत्रे भी हैं पोत्रे भी हैं ब्रह्मा का बच्चा होने के करन तो ब्रह्मा का बाबा है श्री बाबा इसलिए तो श्री बाबा हमारा दादू है इसलिए पोत्रे हैं बच्चे तो है ही अब पोत्रे बने हो तो दोनों तरफ का हमें नेशा होना चाहिए शंतन भी है और नात उनको हम दादा कहते हैं बर्षा दादा का है शिबाब का है ब्रहमा दादा का नहीं वो ठाकूर दादा का है बेखुंटोबाशी बनने का बर्षा उस शिबाब से हमें मिलता है स्राप मिलता है इस से राबन से कौनशा स्राप नीचे उतरते जाते हो जैसे की ग्रहोचरी बैढते है नीचे उतरने की अभी तुम बच्चे समस्ते हो हमारी ग्रहोचरी तो रहो की दशा बैटी हुई है रहों की दशा है, सबसे खतरना, सबसे बुरी उचते उच ब्रियोश्पति की दशा, फिर रहों की दशा तो पाच बिकार के करण हम काले हो गई हैं बिकार में हम फस गई हैं और फिर बाप के एते हैं बचे, दान दे दो ये पाच बिकार का दान दे दो तो ग्रहन तुमारे छोड़ जाएगा तो तुमारी तो ये है तुमारी बात ये जो चंद्र ग्रहन होता है शुर्ज ग्रहन होता है ये तो प्रकृतिक नियम है अभी तुमारी आत्मा पर ग्रहन लगा हुआ है उन्होंने फिर शुर्जो चंद्रमा का ग्रहन समझ लिया है अब ग्रहन लगता तो तो वो कहते हैं दान दो तो ग्रहन छोड़ जाएगा तो यह इस समय का बात है यहां बाप तुमको कहते हैं पांश बिकर का दान दे दो तो ग्रहर उतर जाएगी ग्रहन उतर जाएगी इन विकारों से ही तुम पापात्मा बने हो, मुखको है तुमरा देहा अविमान, पहले ऐसे सतप्रदान थे, फिर सतो, फिर रोजो, तमो, तमो प्रदान तुम बनते आये हो, दिन प्रते दिन तुम गेटते आये हो, चुराश्री जन्मों के लिए, यो तुपक्का निष्चे है बरबर दबताई ही, चुराश्री जन्मों लेते हैं, शुत्र बाबा ने बता दिया, पहले उन्हों को ही तु मिलना चाहिए, बाप से बर्षा, गाया भी जाता है, आत्मा ये परमात्मा अलग रहे बहुकाल, बाबा कहते हैं, पहले पहले तुमको सतियों में हमें भेजा बहुत सोने जहुरात से तुमें भेजाता, फिर अभी तुम ही आकर हमें मिले हो, पुराना अभी तुम हमरा पास आये हो, आगे तुसरिक गाते थे, उनका जतरतो और्थ हो, अभी बाब बेट समझाते हैं, सभी बेद, शस्रो, जॉब, तब, तु स्लोगान अधी जो भी ह तो सबका सार बाबेट समझाते हैं, मने शुबूत कुछ पढ़ते हैं, अपने को उपर उठाने के लिए, इसका सार बाबा कहते हैं, मैं शंक्षप में छोटा करके मैं तुमको बताता हूँ, चक्रों तो बिलकुल सहाज हैं, अभी कलियोग और सतियोग का संगम हैं, ने ये पहला पेगाम दिया है, बाकी आत्मे पवित्र बन हिशाप की तप्चुक्त करके जाएंगी, तो यो सबके क्यामात का समय हैं, आत्मे शुरीर छोड़ चले जाएंगी, आत्मा होकर के बिंदू होकर के यो तुमारी बुद्ध में अभी हैं, कैसे हमारी अंतिम परि दाइत निवाना हैं, एक तरफ है करोडो मनश्य, दुसरे तरफ हो सिर्फ थोरे बच्चे, तुमारी में भी कितने हैं, जो निष्चे बुद्धी होते जाते हैं, फिर निष्चे बुद्धी विजयनती, फिर जाकर विश्णो की गले के माला बन जाते हो, एक है रुद्रा का एक खेल है, तो यह निषानी है, अभी तुमारी तुम मनश्य थे, फिर माला में तुम आ गई हो, तुम आत्मा इतना स्रेश्ट पुर्शाट किया, तो भक्त लोग तुमें तो माला बना कर कि गले में डल दिया, हातों में जपने लगा, हम आत्माई ही आकर, फिर बाप स बाप की गले के, गले का माला का दाना बनेंगे, फिर इहां आएंगे सतियोग में नंबर वार, त्रेता में को आएंगे, माला आट की भी होता है, एक शो आट की भी होता है, सुल हजर एक शो आट का भी है, अब सुल हजर है, यह पांच, दस हजर है, उनका कोई हिशार नही निकाला जाता, यह मलाए गाई जाती है, बाबा कहते है, तो यह सब तुम क्यों विचार करते हूँ, जितने भी राजाई कल्पों पहले सतियुक्त रता में बने थे, उन्हें ही बनेंगे, इनमें विचार करने का कोई, फल्तू चिंता करने का कोई बात नहीं, पुरुशाट ड्रमा में है, जो है वो तो होगा, लेकिन तुमको छुट़ी दिया है सरी, पुरुशाद करो, तो सो बने या दो तिन सो बने या पुश्ना नहीं है, वो तो बाद में देखा जाएगा, पहले तो परिक्षा का प्रस्तुति लेना बाद में एक्जाम होता है, बाप कहते है, तुम जितना नजदिक आते जाएंगे, तो यह सब समझ जाएंगे, क्या क्या हो रहा है, तो अपना माइंड सेट हो जाएगा, आज तुम इहां है, काल विनाश होगा, फिर सतियुग में थोरे से देविदेवता तुमारा रज्य होगा, एक गाउजेजा होगा, बाद में एकुरेट नहीं कहो सकते, हाँ, तुम जब एकुरेट समपुर्ण बनने के लायक बनेंगे, तब तुमारी और जास्ती शक्षत कर हो जाएंगा, आगे के लिए क्या होगा, तुमारा स्थिती का उपर है, अभी तो बहुत कुछ समझने का समय परा है, तो यह शक्षत कर करत होती है, वो देन प्रतिदीब महंगा होती जाती है, बिलायत में भी तो यह खुब टैक्स अधी लगते रहेंगे, बहुत-बहुत महंगाई होकर फिर एकदम सस्ताई हो जाएंगे सतियोग में, सतियोग में कोई चीज पर खर्चा नहीं होगा, सब खनिया अधी भरपूर ह हो जाएंगे, नई दुनिया में बिशाय बईभव तुमारा आपड़ जाप तो रहेगा, आकिचार तुमारा धांग रहेगा, लक्ष्पी नरेन के पास बहुत बईभव थे ना, स्रिनात दारे में मुर्तियों के आगी भी कितना बईभव का भोग लगाते हैं स्रिनात दा दवतव को भोग चराते हैं, तो कहेंगे, दवतव को भोग नहीं लगाएंगे तो वो नराज हो जाएंगे, तो अब इसमें नराज होने की बात है नहीं, तो तुम कोई पर नराज नहीं होते हो न, जानते हो ड्रामा उनशारी अग्नियाश होना ही है, इसलिए भवा के वान तो नराज नहीं होता लेकिन अभी शिक्षा तुमारी लेना है तुम किसी पर नराज नहीं हो कली यूग से बदल कर सती यूग होगा हम ड्रामा को समझते हैं ड्रामा अनुशार अभी नया चक्रो सुरू होगा अबी सतियुक से वांग से शुरू होगा तुम भी ड्रमा के बश्च में हो ना ड्रमा अनुशर बाब भी आया हुआ है ड्रमा में एक मिनिट भी नेचे उपर नहीं हो सकता जैसे बाबा आया तुमने देखा कलपो बाद भी हो भू है इसा ही होगा शास्त्रों में तो कल्पों की आयू बहुत लंबा चुरा लिख दिया है अभी तुम बच्चों की बुद्धी में है बरबर बिनाश शम ने खरा है इसलिए हमें पुरुशार्ट करना है हमें तो ये लक्ष दोज दिया है करमातित होना तो करमातित होने का पुरुशार्ट हमें करना अभी तुम गैलप कर रहे हो बहुत तुम्हें पुरुशार्ट का तिक ब्रता लाते हो जानते हो बाप को याद कर हमको करमातित अबस्ता को जरूर पाना है अर्थात iron ice से golden ice समान आत्मा को बनाना है अभी अगर पुरुशर्ट नहीं करेंगे तो पादवरश्ट हो जाएगा हे आत्मे अभी तुम पतिद बन गई हो न तो यह भी जानते हूँ तो बहुत किसं के आएङगे और धर्म में बदली हो गई है वो निकान कर आते हो到了 रहेंगे आगे चल करके बहुत प्रकर्क्राइटी आत्मा आएंगे आकर अपना पुरुशार्ट करते रहेंगे तो बाप से वर्षा पाना है न तो कौन कहा गाया कौन कहा गाया तो बाबा गेते सब इकटा होंगे ब्रह्मन धर्मों में आकर तो फिर देवता धर्मों में ट् ब्रिद्धी होते रहेंगे देखेंगे समने बिनाश आगा थोरा सा चेंगरी लगा तो यह तो ठीक कहते हैं फिर याद आएंगे ब्रह्मा कुमारी फलाना दिन अमारी यहां पर पदर्शने किया आप तो हमें जाना चाहिए तो धिरे धिरे तुमारा यह संस्ता ब्रिद्धी हो जाएंगे ब्रह्मनों का जार ब्रिद्धी को पाकर फुल हो जाएंगे फिर वापस जाएंगे तो सरीर मर जाएंगे आत्मा वापस जाएंगे अपना घर दवताओ का जार बनेगा जिसको जाना है जिसका पाढ़ है अभी तुम संगम पर राज्युक्षिक रहे हो इस सं गंगम का ही गायन है गंगा सागर का मिला दिखाते हैं तो बिला दिखाते हैं नदी सागर पर जाकर मिलते हैं तो वो सब है भक्तिमार की बाते हैं यो है ग्यान सागर और ग्यान सागर से निकली हुई ग्यान नदियों का मेला मदवन में हम जाते हैं आत्मा परमात्मा का मिला तो ज्यान सगर से पतित पावन अक्षर लगता है तो वो समझते हैं पतित पावने गंगा है और फिर गंगा में स्नान करने के लिए जाते हैं यह नदिया तो सतियूग में भी चलेगा यह यह दुनिया का पानी है तो यह उरकर जाते हैं बादल बनते फिर वर्शाथ हो करके तो सत्ययोग में भी आएगा, अभी भी है, आजकल तो नदिया भी कहा कहा डुबा देते हैं, लाट करा देते हैं, तो पकृति भी तमप्रदन, सागर भी तमप्रदन परा है, तो बहुत प्रकार का नुक्षान करते हैं, तो सागर थोरी ही उचलाएगा, सब कुछ खालाश कर देंगे सत्ययोग में ऐसा नहीं होगा, सिर्ट हम थोरी ही भारत में रहेंगे, जमुना के कंठे पर, मेठा पानी पर, दिल्ली परिस्थान थी, फिर बनती है, सत्ययोग में थोरी ही जीव आत्मे रहती है, फिर धिरे-धिरे तो आते रहेंगे, अभी तो कर युकान तो है, कितने धेर मुनिश्यों हो गए देखो रहने का, खाने का कोई तू बंदवुस्त नहीं है मेंगाई हो गई है बहुत करनाटो जिस से जिसको अच्छे रिती समझना है भल कोई आपने को एक्टार समझते भी है पर उन्तु कल को पाच अजर बर्शों का है यो किसको भी पता नहीं है कहा चुराशी जन्मो कहा चुराशी लाग तू मैच नहीं करता अभी तुम रोश्नी में हो गए हो तुमको बाब से वर्शा मिलता है बाबा के यते हैं मन मना भाब ये इंपर्टन बात बार-बार बबा हमें समझाते गीता में भी तो कितना बार ये सब्दों के इस्तेमाल कर गया है बाप को याद करना तो शीब भगवान वाचो कृष्ण थुरी ही गैन सागर होता है तो भगवान की महिमा में और दवताओ की महिमा में बहुत फरक है अंतर होता है तो बाप जो नई रचना रचते हैं उनकी महिमा है तो ये दवताओ का महिमा सरभगुन शंपन्न सुला कला संपन्न अभी तुम ऐसे बंद रहे हो ना बाप की महिमा और इनकी महिमा में रात दिन का फरक है ये राज्युग है गाया भी जाता है भगवान राज्युग शिकलाते है तो वो है निराकार तो जरूर निराकार से साकार में हमें आना परे भगवान को आना परे हमको प्रणना से तो ग्यान नहीं देगा तो ये ब्रह्मा का तन में उनको घुसना पड़ता है भगवान की इतनी महिमा है तो जुरूर आना पड़ता है उनका जन्म दिब्व अलोकिक है और किसका दिब्व जन्म नहीं गया जाता है बाबा समझाते हैं यह अलोकिक दिब्व जन्म है तो यह भी बच्चों को समझाया होता है एक लोकिक बाप, दूसरा है परलोकिक बाप जिसको भगवान, भगवान को हो, याद करते हैं, तिसरह है अलोकिक बाप, ब्रह्मा बाप, फिर तो वंडर्फुल, तो ये वंडर्फुल बात है न, तीन बात हमको मिल गया, जब परलोकिक बाप बच्चे को एडप्ट करता है, तो बीच में ये अलोकिक बाप, ब्रह्मा ख इतने ब्रह्मा कुमार कुमारिया बनते लोकिक बाप को तो करके आठ दौश बच्चा होंगे अच्छा श्री बाबा भी है पारलोकिक बाप तो उनके तो उनके तो उनके बच्चे हैं सभी आत्माएं कहती हैं हम सब ब्रदार से हैं अब इस संगम पर फिर अलोकिक बाप मिलत यह ज्ञान तुमको यही तो सतियों में नहीं रहेगा प्रजापिदा ब्रह्मा बाप मिलते ही तब जबकि बाप आकर नहीं दुनिया स्रिष्टि रस्ते है इस संगम पर यह अलोकिक जन्मा गया जाता है तो इनको कोई समझ नहीं सकते अब अब समझा दें जिसको पार्ट न लोखिक बाप तो सत्य युग से ले कर होती आए है परलोखिक बापको तो वो वो कोई याद नहीं करते क्यों वहाँ कोई दुख होता ही है एक बाप हे भगवान हे परमात्मा कह करके याद नहीं करते हैं फिर द्रापर में जब भक्ती मार्ग सुरू होता है तो दो बाप होता है सतियुग में एक बाप, द्रापर से दो बाप, संगम पर हमारतीन बाप तो प्रजापिता ब्रह्मा भी अभी तुमें मिलता है अभी तुम उनके बने हो, उनका हैंड्स बने हो जानते हो यह अलोकिक बाप है अभी तुम इन बातों को अच्छे रिती जानते हो और याद भी करते हो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो सतियुग में याद करने के कोई दर कर नहीं दुप में परलोकिक बाप का सब सिमरन करते है यो तो बिलकुल सहज बात है सतियुक्तरिता में एक बाप होता है द्रापर में दो बाप होते है इस समय तुम अलोकिक बाप के बच्चे बने हो जिस दारा तुम बर्शा पाते हो बर्शा पाते हो देवी दवता बन जाते हो संपति तुम्हारा मिल जाता है तुम बच्चे ही ब्रह्मन बनते हो फिर तुम देवता बनेंगे, भिनाज भी से तुमारी को ही देखना है उचे पहारों में बैट करके तुम इन आकों से देखेंगे, बॉंब्स चोरा जाएगा, मुनिश्यों मरते जाएंगे, जापन में भी बॉंब्स चोरा देखा ना, आप इहां लराया लगती रहती हैं थोरा दिन बागी है तो जुद्ध भी कहते हैं तो खुद भी कहते हैं तौंग होते जाते हैं क्या परिस्तिती हुआ सब निराश होते जाते हैं दस बर्ष तक भी लराय चलती रहती हैं दस सल तक भी जुद्ध चलती रहती हैं तो बम्स में तो सेकेंड में सब खलाश हो जाएंगे तो चिंगरी लगती हैं तो सहर की सहर खलाश हो जाता है तो बम्स हैं आग भी लगनी हैं बम्स तरह आग भी लगाएंगे और उनमें परनाथ चीज भी इस्तिमाल करी आ जाएगा तो मुनिश्यों का दौम भी बंद हो जाएगे तो यह कोई प्रकर का बंस बनाते रहेते हैं खुद भी कहते हैं तो बाबा समझाते हैं तो तुम सब बचे जानते हो और बाप आए ही स्थापुना और बिनाश कराने तो जुरूर यह सब होगा पुरुशर्ट करने का अभी समय है गाया माया घरी घरी तुमारा बुद्धी जुप तोर देगी तो अजुन तुप अडुन स्थीर कहा बने हो माया परिस्तिति आएंगे लेकिन तुम्हें यूग करना पुरुशर्ट करना और लक्षो जो बाबा दिया तो क घंटा याद भी एक घंटा भी याद नहीं कर सकते बाबा किये ते तुम कर्मों जोगी हो ना आठ घंटा तुमें सेबा करना आठ घंटा तुमको पुरुशर्ट करना याद करने से बिकर्म बिनाश होते जाएंगे इसको ही जोग अगनी कहा जाता जिसमें जोग भश्म हो तो बच्छे बने तो यो भी इतना याद नहीं कर सकते बबा समझाते है देखो ग्रेवस्तों को छोड़ कर मदवन में जा करके रहने लगा उनको इतना याद नहीं जो ग्रेवस्त में रहो करके सब कुछ समाल करके बबा को याद कर सकते है बंदिलियों का बाद भी बबा समझाना याद कोई खटीन बात नहीं यह चक्र को घुमाना और यह बाबा समझाय है तो महलत है बापको याद करना चक्रों को समझना शमर्जिना समझाना मritबारे भी जोरूर लगी इस समये लगने का है अब तुम बज्यों को ओंदों की लाठी भी बनना है सब को रस्त बतानाsupp, बाप को याद करो, चक्रो को याद करो और सदर्शन चक्रो धरी बनो, अच्छा, मेठे मेठे, सिकि लधे बच्चो प्रती, माद पिता, बाप दादा का, याद प्यार और बुट मौनिंग, रूहानी बाप की, रूहानी बच्चे को नमस्ते, हम रूहा आठ घंटा याद में रहने का पुरुशाद करना है अपने अवस्ता आचोल अडोल रखने के लिए याद का अभाश बराना है का पलत नहीं करनी है यह ड्रामा बिलकुल एकुरेट बना हुआ है इसलिए किसी पर भी नाराज नहीं होना है निश्चे बुद्धी बना है तो बर्दान है दिल में सदा एक राम को वसा कर सच्ची सेवा करने वाले माया जीत बिजयी भब इसका बेक्खा भब समझाते हैं हनुमान की बिशेशनता दिखाते हैं वो सदा सेवादरी महाबिर्थाना इसलिए खोद नहीं जला लेकिन पूछ दरा सरा लंका को जला दिया तो इहां भी जो सदा सवादरी हैं तो वोही माया के अधिकार को खतम कर सकते हैं जो सवादरी नहीं वो माया के रज्जो को जला नहीं सकते बाबा के लंका मना माया करज्यों को जलाना हनुमान के दिल में सदा एक राम बसता रहता है न तो बाप के सिवाए और कोई दिल में ना हो अपने देहो की स्तृती भी ना हो तो माया जित बिज्योई बनेंगे तो स्लोगान भी है जैसे आत्मा और सरीर कंबाइन है ऐसे आप बाप के साथ कंबाइन रहो आज का समान है मैं माया जित और बिज्योई आत्मा हो मैं माया जित भी हो और बिज्योई आत्मा भी हो बिज्योई हमारा जनम शिद्यदिकार है ओम शन्ति